भाजपा के एक विधायक है मंडी जिला के, मैं उनका नाम भूल रहा हूं। उनका मैं एक बहुत ही हास्यपद बयान सुन रहा था। वैसे तो मैं व्यक्तिगत बयानों पर जवाब देना वाजिब नहीं समझता, मगर क्योंकि मुद्दा जो है वो प्रदेश से जुड़ा हुआ है, इसलिए मैं उसमें अपनी बात को स्पष्ट कर रहा हूं। उस बयान में वो विधायक कह रहे थे, जिनका मुझे नाम याद नहीं आ रहा, कि विक्रमादित्य सिंह मोदी जी और केंद्र सरकार का समर्थन भी करते हैं और उनकी निंदा भी करते हैं। मैं उनको ये बताना चाहता हूं और उनके माध्यम से प्रदेश की जनता को ये कहना चाहता हूं कि हम तर्क संग, तर्क संगत राजनीति में विश्वास रखते हैं, विद लॉजिक जिसमें हो और फैक्ट्स जिसमें हो। जिस मुद्दों के ऊपर केंद्र सरकार हिमाचल का समर्थन करेगी, हम पूरी मजबूती से केंद्र सरकार का धन्यवाद करेंगे। मगर जहां पर हिमाचल का सहयोग केंद्र से नहीं मिलेगा, I will be the first person to raise voice against the central government, any minister or even the prime minister for that matter, because we live in a parliamentary democracy where to raise the voice of the people should not be considered as criticism, but as raising the issues of the people. हम अंधभक्त की श्रेणियों में नहीं आते। हर चीज में केवल समर्थन करना यह हमसे ना हो पाएगा। हम मुद्दा आधारित, तथ्य आधारित राजनीति पर जो है आगे बढ़ने का प्रयास करते रहेंगे। हाँ, मैंने पीएम जेएसवाई का सहयोग केंद्र से मिला, उसके लिए मैंने प्रधानमंत्री जी का भी धन्यवाद किया और केंद्रीय जो हमारे रूरल डेवलपमेंट मिनिस्टर है उनका भी धन्यवाद किया। मगर जिस तरीके से हिमाचल को इस डिजास्टर में जो सहयोग मिलना चाहिए था, दस हजार करोड़ का अनुमानित नुकसान हुआ है, उसकी तुलना में केवल ढाई सौ तीन सौ रुपए हिमाचल को देना, वो भी जो चरणबद्ध तरीके से हिमाचल को मिल रहा था, मगर कोई भी पैकेज हिमाचल के लिए अनाउंस ना करना, इसकी हम कड़ी शब्दों में निंदा करते हैं। हम हमेशा मुद्दों पर बात करने में विश्वास रखते हैं और मुद्दों पर ही आगे भी अपने आवाज को हिमाचल हित में उठाने का पूरा प्रयास करते रहेंगे। We call a spade a spade, चाहे वो हमारी सरकार है चाहे वो दूसरी सरकार है। केंद्र और प्रदेश के सरकार का ये दायित्व बनता है कि हिमाचल की जनता का इस दुखी समय में, इस मुश्किल समय में सहयोग दे, जिसमें के, जिसमें प्रदेश सरकार पूरी मजबूती से अपना योगदान देने का हर संभव प्रयास कर रही है। हम मिलकर हिमाचल को वापस पटरी पर लाने का पूरा प्रयास कर रहे हैं।